अबी जो सरकार चल रही है जारखंड में मैं कोई जिजक के बगर कह सकता हूँ है मंद बाबू कान खोल कर सुन लो मैं कोई जिजक के बगर कह सकता हूँ कि सरकार भारत में सबसे ब्रश्ट सरकार अगर कहीं पर है तो जारखंड के अंदर मित्रोहटल जी ने जारखन को बनाये था एक सपने के साथ कि जारखन का विकास होगा यहां के दलीत, यहां के आधिवासी, यहां का पिछड़ा वर्ग जो सालों से अन्याय सायन करता था वो अन्याय का निवारण होगा रगुवर जी की सरकार, अरजुन मुंडा की सरकार ने शुरुआत तो अच्छी की फिर से हमंत बाबु आ गए अरे भाई, कोई मंत्री बनता है, मुख्यमंत्री बनता है, तो ब्रष्टाचार करता है, तो हाद से करता है इन्होंने तो ट्रेक्टर और रेलवे के वेगन से ब्रष्टाचार करना सुरू कर दिया जरा सर्म करो, सर्म करो, जो पैसा गरीब आदिवाश्यों के विकास के लिए है, जो पैसा हमारे पिछडे वर्क के गरीब भाईयों के लिए, दलिद भाईयों के लिए, वो पैसा आज घबन करकर दिल्ली के दर्बाहर में पहुँचा रहे हो हेमन बाबो जनता के एक हजार आँख और एक हजार कान होते हैं जनता है जो सब जानती है एक बार चुनाव के मैदान में आजाओ दो-दो हाथ कर लो जारखन की जनता आपको हटाने के लिए तयार बैठी है